Hello everyone, welcome to my channel Bhadani food corner. आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी पनीर की सब्ज़ी शेयर करने जा रही हूँ जो आज से पहले आप लोगों ने नहीं बनाई होगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स। इस सब्ज़ी को अगर आप एक बार बना के खाएंगे तो इसका टेस्ट आप भूल नहीं पाएंगे, इतना ज़्यादा ही टेस्टी होता है। तो चलिए बिना देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में 250 ग्राम पनीर लेंगे और पनीर का हमें बड़े-बड़े पीसेज में कट करना है। आप देख पा रहे होंगे मैं कितना बड़ा पीसेज कट की हुई हूँ। इसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, दो से तीन चम्मच इतना दही ले लेंगे और दही हमें फ्रेश लेना है और उसे फेंट करके लेना है। और वन फोर टी स्पून इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, वन फोर टी स्पून डाल देंगे हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लेंगे चाट मसाला। चाट मसाला का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है तो आप ज़रूर डालें इसमें। और वन पिंच इतना डाल देंगे गरम मसाला। अगर पैकेट का गरम मसाला इस्तेमाल कर रहे हैं तो वन फोर टी स्पून डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बेसन, क्योंकि हमने दही डाला है तो उसका बाइंडिंग के लिए कुछ तो चाहिए। उसके बाद नमक डाल देंगे। तो नमक बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, हाफ टी स्पून से भी मैं कम ही ली हुई यहाँ पे। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करना है। तो ये देखिए मिक्स हो गया है। यहाँ पे एक चीज़ डालना रह गया था, रिफाइंड, तो एक बड़ा चम्मच रिफाइंड डाल देंगे। रिफाइंड सारे मसाले के साथ में ही डलता है, बट कभी-कभी होता है ना कि काम करते करते आप कुछ चीज़ें भूल जाते हो, तो उसी तरह मैं रिफाइंड डालना भूल गई थी। कोई बात नहीं, अभी डाली हुई हूँ। इसे मिक्स करके दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक ग्रेवी की तैयारी करेंगे। दो प्याज, दो टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च ले लेंगे। टमाटर हरी मिर्च का पेस्ट बना लेंगे, प्याज को बारीक कट करेंगे। इसके बाद एक फ्राई पैन ले लेंगे, उसमें एक बड़ा चम्मच रिफाइंड डाल देंगे। इससे थोड़ा बहुत और आप रिफाइंड डाल सकते हो, बट उसका कोई ज़रूरत नहीं है, इतना में ही अच्छे से सिक जाएगा। और सारे पनीर के पीसेज को इस तरह से एक एक करके इसमें रख देंगे और मीडियम फ्लेम में एक तरफ से अच्छे से कलर आने का वेट करेंगे। एक तरफ से कलर आ जाए उसके बाद इस तरह से हमें इसे पलट लेना है और दूसरे साइड से भी अच्छे से कलर आने तक का वेट करेंगे। इस पनीर को आप इस तरह से सेक करके भी खा सकते हो एज ए स्टार्टर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, मेरी गारंटी है कि आप लोग इसका टेस्ट भूल नहीं पाएंगे, इतना ज़्यादा ही टेस्टी होता है। तो पनीर सिक चुका है, अब इसे रख देते हैं साइड में और ग्रेवी बना लेते हैं। तो एक कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच इतना रिफाइंड डालेंगे। उसके बाद कुछ साबुत मसाले लेंगे। तो मसालों में यहाँ पे मैं दो सूखी लाल मिर्च ली हूँ, दालचीनी, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, तीन से चार लौंग और पाँच से छः मैं काली मिर्च ली हुई हूँ। इन सारे चीज़ों को तेल में डाल देंगे। इन सारे मसालों को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे जब तक कि इसमें से खुशबू ना आने लगे। तो यहाँ मसालों में से खुशबू आने लग गया है। अब इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। यहाँ पे ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि प्याज को बारीक ही कट करके लेना है, मोटे-मोटे पीसेज में कट नहीं करना है, क्योंकि इस सब्जी में प्याज को बहुत ही अच्छे से हमें भुनना होता है जब तक कि उसमें पूरा तरह से कलर ना आ जाए, पूरा डार्क ब्राउन करके हमें भुनना है और कंटिन्यू चलाते हुए भुनना है। तो देखिए प्याज अच्छे से भुन चुका है, आप इसका कलर देख पा रहे होंगे।
जब इस तरह का कलर आ जाए प्याज में, उसके बाद हमें यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट डालना है। तो एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और वापस एक मिनट और इसे फ्राई करेंगे। ध्यान रखना है यहाँ पे कि हाई फ्लेम में कभी भी प्याज को नहीं फ्राई करें, नहीं तो प्याज जल जाएगा, अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। मीडियम फ्लेम में करके इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें भूनना है। तो एक मिनट हो चुका है, अब इसमें बाकी की चीज़ें डाल देते हैं। तो सबसे पहले टमाटर डालेंगे, टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट। तो आप लोग सभी जानते ही हैं कि जब टमाटर गया है तो साथ में नमक डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच नमक डाल दे रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक लें। उसके बाद दो छोटा चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, और आधा छोटा चम्मच इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से हमें फ्राई करना है तब तक जब तक इसमें से तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे साथ में हल्दी भी डाल देंगे। हल्दी डालने के बाद कंटिन्यू चलाते हुए ऑयल रिलीज होने तक हमें इसे फ्राई करना है। इस सब्जी में इंग्रेडिएंट तो सेम है बट इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है फ्रेंड्स। आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। अब आप सभी लोगों को लग रहा होगा कि हाँ डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पे हमने प्याज को एकदम डार्क ब्राउन करके भूना है, जिससे इसमें टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। और जब प्याज टमाटर अच्छे से भून जाए उसके बाद दही और बेसन वाला जो मिश्रण है जितना भी बचा हो आप उसे इसमें डाल दें, उसे फेंकना नहीं है। और साथ ही में दो बड़े चम्मच दही डालेंगे, फेंट करके लेना है और यहाँ पे खट्टा दही का इस्तेमाल नहीं करना है। इसके बाद दो से तीन मिनट और इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें भून लेना है। और दही डालते समय ध्यान रखना है गैस को हमें कम करके डालना है, नहीं तो दही बहुत जल्दी फट जाता है। तो दो से तीन मिनट हो गया। अब इसका कलर और टेक्सचर देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है। इसके बाद यहाँ पे डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच क्रीम या फिर दूध का मलाई, बट खट्टा वाला मलाई का इस्तेमाल नहीं करना, ताज़ा मलाई लेना है। और मलाई डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और साथ में डालेंगे कस्तूरी मेथी। तो कस्तूरी मेथी को थोड़ी देर के लिए तवा में सेक लें तो बहुत ही अच्छा से इस तरह से क्रश हो जाता है। और इसे एक मिनट तक और भून लेंगे। तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है, फ्राई हो गया है अच्छे से। अब इसमें डाल देते हैं पानी। तो एक से डेढ़ गिलास इतना पानी डालेंगे। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसे ढक्कन लगा करके दो से तीन मिनट तक हमें बॉईल करना। दो से तीन मिनट के बाद इसमें जितना भी ऑयल है देखिए ऊपर आ जाता है। इसका मतलब हमारा जो मसाला है अच्छे से पक चुका है। अब इसमें पनीर डाल देंगे। अब पनीर डालने के बाद तीन से चार मिनट तक और इसे बॉईल करेंगे।
यहाँ पे फ्रेंड्स मैं गरम मसाला डाली हुई हूँ वन फोर टी स्पून, जो कि रिकॉर्ड नहीं हो पाया है। तो यहाँ साथ में आप गरम मसाला डाल दें। उसके बाद दो से तीन मिनट तक और इसे बॉईल करें। तो दो से तीन मिनट के बाद देखिए सब्जी का कलर और टेक्सचर देखिए कि कितना अच्छा लग रहा है देखने में। अब इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ मैं आप लोगों को बता देती हूँ, इस सब्जी का नाम है पनीर चंगेज़ी। आज तक आप लोगों ने बहुत तरह के पनीर की सब्जी खाई होगी, बट पनीर चंगेज़ी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस होता है। आप लोग इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। साथ में मुझे कमेंट करना नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.